दोस्तों नमस्कार। mumbai की एक अदालत द्वारा भगोड़ा घोषित किए गए पूर्व पुलिस कमिश्नर parambir singh मायानगरी यानी कि mumbai वापस लौट आए हैं। parambir singh पिछले तकरीबन 231 दिनों से फरार चल रहे थे। parambir singh के mumbai पहुंचते ही maharashtra की सियासत में भी हलचल तेज हो चुकी है। इसी कड़ी में maharashtra सरकार में मंत्री नवाब मलिक ने parambir singh के लौटने पर प्रतिक्रिया दी है और कहा है कि अब हम साबित करेंगे कि anil deshmukh दोषी नहीं है। उन्होंने parambir singh पर भी निशाना साधा है। maharashtra के मंत्री और ncp नेता नवाब मलिक ने कहा है कि आरोप लगाने वाला खुद फरार चल रहा था। मलिक ने कहा कि parambir singh ने anil deshmukh को फंसाया था। इतना ही नहीं, देशमुख की बिना सबूत गिरफ्तारी की गई थी। इसी के साथ नवाब मलिक ने कहा कि अब हम साबित करेंगे कि anil deshmukh दोषी नहीं है। वैसे पूरी की पूरी ठाकरे सरकार इसमें लगी हुई है और यह कुछ नया नहीं है, वो लगातार ये साबित करने में लगे हैं कि देशमुख दोषी नहीं है। उधर maharashtra के गृह मंत्री दिलीप वालसे ने भी parambir singh पर हमला बोला है। दिलीप वलसे पाटिल ने कहा है कि बहुत ही अचरज की बात है कि जो व्यक्ति राज्य के पुलिस प्रमुख रहे, mumbai और ठाणे पुलिस के प्रमुख रह चुके हैं, उन्होंने अपनी पूरी जिंदगी पुलिस में बिता दी, उन्हें डर लग रहा है उसी पुलिस महकमे से। दिलीप वलसे पाटिल ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट में parambir singh के वकील द्वारा उनको mumbai में खतरा बताए जाने को लेकर ये उन्होंने पूरा का पूरा स्टेटमेंट दिया है। इसी के साथ दोस्तों वालसे पाटिल ने यह भी कहा कि अगर उनको यानी कि parambir singh को खतरा लग रहा है तो किनसे खतरा है और क्या खतरा है वो कुछ बताएंगे तो देखेंगे। इसके अलावा दोस्तों maharashtra के पूर्व गृह मंत्री anil deshmukh पर 100 करोड़ रुपए की कथित वसूली के आरोप लगाने के बाद से mumbai के पूर्व पुलिस कमिश्नर parambir singh जो लगातार फरार चल रहे थे, वो आखिरी बार 7 अप्रैल को सार्वजनिक तौर पर दिखाई दिए थे। वो 4 मई को कार्यालय आए थे और उसके बाद में स्वास्थ्य कारणों से छुट्टी पर चले गए थे। पुलिस ने 20 अक्टूबर को बताया था कि सिंह का कोई भी अता पता नहीं चल रहा है। हालांकि बीते दिन आईपीएस अधिकारी ने बताया था कि वो चंडीगढ़ में है। फिलहाल maharashtra में जबरन वसूली के कई मामलों का सामना कर रहे parambir singh सुप्रीम कोर्ट से गिरफ्तारी पर रोक के आदेश के बाद में तकरीबन 231 दिनों के बाद में mumbai पहुंच चुके हैं। गुरुवार को यहां पहुंचते ही पत्रकारों से उन्होंने बात करते हुए कहा कि वो अदालत के निर्देशों के अनुरूप जांच का हिस्सा बनेंगे और उन्हें जो india का लॉ है, जो कॉन्स्टिट्यूशन है, न्यायपालिका है, उस पर पूरा भरोसा है। अगर इतना ही भरोसा था तो अभी तक वो गायब क्यों चल रहे थे 230 दिनों से, इसका भी शायद उन्हें जवाब दे देना चाहिए था। लेकिन सबसे ज़्यादा दिलचस्प बात दोस्तों यह है कि जैसे ही mumbai के पूर्व पुलिस कमिश्नर parambir singh maharashtra में पहुंचते हैं, वहां पर खलबली मच जाती है। राजनीतिक गलियारों में उठापटक अब शुरू हो चुकी है और maharashtra सरकार के नेता कह रहे हैं कि अब हम ये साबित करेंगे कि parambir singh ने झूठे एलिगेशंस लगाए थे और anil deshmukh बिल्कुल निर्दोष हैं।
बहरहाल जो दोस्तों नवाब मलिक की तरफ से स्टेटमेंट दिया गया है और तकरीबन 231 दिनों के बाद में parambir singh चंडीगढ़ से सीधा maharashtra में पहुंच चुके हैं। इस पर आपकी जो भी राय है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर लिख बताएं। इस वीडियो में इतना ही, जल्द मिलूंगा किसी दूसरे वीडियो के साथ में दूसरे अपडेट के साथ में। तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और साइड में बने बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो लेकर आऊं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।